जय हिंद। क्लास 12 मैथ्स में आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से स्ट्रेट लाइन इन स्पेस को शुरू करने जा रहे हैं। तो इस टॉपिक को शुरू करने से पहले एक छोटी सी जानकारी कि इसके पहले आप लोगों को थ्री डी ज्योमेट्री को बताया गया, थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री को बताया गया। तो थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री में हमने सीखा कि X axis, Y axis, Z axis तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होता है और स्पेस में कोई पॉइंट रहे उसका पोजीशन वेक्टर निकालते हैं। स्पेस में कोई दो पॉइंट रहे तो उस दोनों पॉइंट के बीच की दूरी क्या है, वो दोनों पॉइंट को मिलाने वाली जो लाइन है उसको किस वेक्टर से रिप्रेजेंट किया जाता है। तो ये सब चीज़ की हम लोग जानकारी पिछले वीडियो में ही ले चुके हैं। क्लास 11 में हम लोग इतना तक पढ़ चुके हैं कि ऑक्टेंट क्या होता है, कोई भी पॉइंट का पोजीशन स्पेस में है तो वह किस ऑक्टेंट में है, ये सारा जानकारी आप लोगों को निश्चित रूप से होगी। अगर नहीं है तो क्लास 11 के थ्री डी के वीडियो को देख सकते हैं, ज़्यादा दूर नहीं है, दो चार उंगली लगाएंगे, कहने का मतलब जो दो चार टैप मोबाइल में करेंगे आप वहाँ तक पहुँच जाएंगे। आज तो वो ज़माना रहा नहीं कि टीचर के पीछे पीछे घूमे, कोई टॉपिक छूट गया है तो अब गुरुजी से पैर हाथ जोड़ रहे हैं, सर पढ़ा दीजिए पढ़ा दीजिए। अब वो जमाना तो है नहीं, बैठे बैठे आप सब कुछ जान सकते हैं। तो खैर ये सारी बात, सारी बातें हटाइए। अब हम लोग चलते हैं अपने टॉपिक पे। जैसा कि टॉपिक का नाम है कि स्ट्रेट लाइन इन स्पेस, तो स्पेस खाली जगह, जैसे कि हमारे और मोबाइल के बीच में कम से कम तीन चार फीट की दूरी है, इसके बीच जो है कुछ भी खाली जगह है, कोई चीज़ नहीं है। अब इसी में हम एक स्ट्रेट लाइन ले लें, जैसे कि मान लिया जाए स्ट्रेट लाइन के लिए हमने क्या कहते हैं झाड़ू की सीख को लिया हुआ है, झाड़ू की सीख को लिया हुआ है। अब इसी से हम लोग अपना काम चला लेंगे। और यहाँ पर जो हम लोग खड़े, हम जो खड़े हैं, ये आप देख सकते हैं कि एक आपका ऊपर से नीचे की तरफ कोऑर्डिनेट एक्सिस तो हमको चाहिए ही, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस, और यहाँ से जो परपेंडिकुलर लाइन है आपका जेड एक्सिस है। तो ये पूरा आपका स्पेस हो गया। अब इसी स्पेस में कोई स्ट्रेट लाइन होगा, इसी स्ट्रेट लाइन के बारे में हम लोगों को पढ़ना है। तो स्ट्रेट लाइन का हमको क्या-क्या पढ़ना है इसको जरा गौर से सुनिएगा। स्ट्रेट लाइन में दो तीन बात हम लोगों को पढ़ना ही है, ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है। भले चैप्टर में कितना भी प्रॉब्लम हो, दिमाग में बिठाइए कि हम लोगों को पढ़ना है क्या। सबसे पहले स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन टू डी में भी आप पढ़े थे क्लास 11 में, तो क्या निकालते थे? इक्वेशन ही निकालते थे। सबसे पहले लाइन का क्या निकालते थे? प्लेन में इक्वेशन ही निकालते थे। अब क्या होगा कि लाइन जो है स्पेस में है, ये लाइन इस तरह से, ये लाइन इस तरह से, ये लाइन इस तरह से है, ये सारा क्या है? स्पेस है। इसी फ्रेम ऑफ रेफरेंस यानी ये कोऑर्डिनेट एक्सिस के रिफरेंस में हमारा जो है आपका लाइन है। तो इस लाइन का सबसे पहला हम लोग क्या निकालेंगे, इक्वेशन निकालेंगे। अब इक्वेशन निकालने के बाद हम लोग ये जज करेंगे कि दो लाइन है तो दोनों लाइन आपका कोलिनियर है कि पैरेलल है, ये सब की जानकारी लेंगे। बात समझ में आ रही है? अब उसके बाद अगला टॉपिक जब पढ़ेंगे, स्ट्रेट लाइन की ही बात हो रही है, तो दोनों के बीच का एंगल क्या है, ये सब की जानकारी हम लोग लेंगे। उसके बाद ये जानकारी लेने के बाद जो है हम लोग ये जानकारी लेंगे कि दो लाइन है, दोनों लाइन जो है एक दूसरे से कितनी दूरी पे है। ये दोनों लाइन पैरेलल भी हो सकती हैं, ये दोनों लाइन जो है पैरेलल नहीं भी हो सकती हैं। आपको लग रहा होगा कि ये दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट कर रही हैं, लेकिन वाजिब में इंटरसेक्ट नहीं कर रहे, कर रही है ये दोनों। सिर्फ मैं मूव करता हूं, आप देख सकते हैं ये दोनों लाइन आपका अलग-अलग डायरेक्शन में है और दोनों के बीच में जो है कुछ ना कुछ आपका दूरी है। तो इस तरह से लाइन होगा तो इसके बीच का जो डिस्टेंस होगा ये कैसे हम ज्ञात कर सकते हैं, इन्हीं सब बातों की जानकारी हम लोग लेंगे। बस इतना ही पढ़ने जा रहे हैं। कहने का मतलब हमने बताया कि इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन जानना है, उसके बाद लाइन कोलिनियर है कि क्या है, उसके बाद आपको ये जानना है कि दो लाइन के बीच एंगल क्या होता है, तीसरी बात। चौथी बात हमको जानना है कि दो लाइन के बीच का डिस्टेंस क्या होता है। इतना सा जानकारी आप ले लीजिएगा और स्ट्रेट लाइन इन स्पेस आपका खत्म हो जाएगा। तो अब चलिए हम लोग जानकारी लेना शुरू करते हैं। तो सबसे पहली बात है क्या, equation of straight line in space. Space में किसी लाइन का इक्वेशन हम लोग निकालेंगे। तो इसको जानने से पहले एक छोटा मोटा बात ये समझ लीजिए कि अगर दो लाइन आपका पैरेलल हो और इसका पोजीशन वेक्टर ए और इसका पोजीशन वेक्टर बी, दोनों लाइन आपका पैरेलल हो, पैरेलल होता है तो सबसे पहली बात दिमाग में ये बिठा लीजिए, दोनों का डायरेक्शन रेशियो जो होगा वो सेम होगा। उसके बाद किसी एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के रूप में अगर हमको लिखना है तो एक सिर्फ, अ, स्केलर प्रोडक्ट, कहने का मतलब माफ करेंगे, स्केलर क्वांटिटी का डिफरेंस होता है, यानी कि कोई भी कांस्टेंट टर्म का ही अंतर होता है, यानी कि दूसरे में हम किसी कांस्टेंट टर्म से मल्टीप्लाई कर दिए तो वो पहले के बराबर हो गया, या पहले में कोई कांस्टेंट टर्म से हम मल्टीप्लाई कर दिए तो वह दूसरे के बराबर हो जाएगा। और ये कांस्टेंट टर्म आपका कुछ भी हो सकता है, फ्रैक्शन में भी हो सकता है और उसके बाद नेचुरल नंबर इंटीजर भी हो सकता है, तो कुछ भी हो सकता है।
तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा कि पहला कंडीशन, अगर दो लाइन पैरेलल होता है तो दोनों को हम लोग इस तरह से एक्सप्रेस कर सकते हैं। और दूसरी बात यहाँ पर यह समझना है कि आपको अगर थ्री डायमेंशन में किसी पॉइंट को रिप्रेजेंट करना है तो एक्स टू थ्री फोर जैसे कोई पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है तो इसी पॉइंट को देखकर हम लोग इसका पोजीशन वेक्टर लिख सकते हैं। Two i unit vector plus three j unit vector plus four k unit vector. अगर आपको कोई पॉइंट बी दिया गया है, है ना, मान लीजिए माइनस वन थ्री और माइनस फोर दिया गया है, तो इसका पोजीशन वेक्टर लिखना है बी का पोजीशन वेक्टर, तो minus one i unit vector plus three j unit vector minus four k unit vector. तो पोजीशन वेक्टर लिखने के लिए जान रहे हैं आप, अगर पोजीशन वेक्टर दिया रहे तो ये आपका क्या हो जाता है, उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या होगा ये हम पता लगा सकते हैं। और एक बात ध्यान रखिएगा, यही जो माइनस वन और थ्री माइनस फोर जो है आपका, यह डायरेक्शन रेशियो भी कहलाता है। क्योंकि यह तीनों जो है आपका, इसमें तीनों में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो डायरेक्शन रेशियो। इस टू थ्री फोर के लिए कोई कॉमन फैक्टर नहीं है तो इसको हम लोग डायरेक्शन रेशियो कहेंगे। तो उम्मीद करते हैं कि डायरेक्शन रेशियो बात आपको समझ में आ रही होगी। डायरेक्शन रेशियो के लिए हमने डिस्कस पिछले वीडियो में भी किया है, अगर आपको कहीं डाउट रह जाती है तो उस वीडियो को भी देख लीजिएगा। डायरेक्शन रेशियो का कॉन्सेप्ट जो है ना बहुत क्लियर कर देगा आपका। हालांकि डायरेक्शन रेशियो बाय डेफिनेशन ये कहलाता है कि three, three numbers A B C are called direction ratio if it is proportional to the direction cosine. अगर यह डायरेक्शन कोसाइन के प्रोपोर्शनल है तो ये डायरेक्शन रेशियो कहलाता है किसी भी लाइन का। जैसे मान लीजिए कि एल एम एन इसका डायरेक्शन कोसाइन है और यह एल जो है आपका प्रोपोर्शनल है ए का, एम जो है प्रोपोर्शनल है बी का और एन जो है प्रोपोर्शनल है सी का। अगर ये प्रोपोर्शनल है तो ये आपका डायरेक्शन रेशियो कहलाएगा। क्या कहलाएगा? डायरेक्शन रेशियो कहलाएगा। और इसको हम क्या लिख सकते हैं, L by A equal to M by B equal to N by C equal to K, कोई कांस्टेंट लिख सकते हैं। तो ये तो था बेसिक, लेकिन अब हमको देखना है क्या इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन क्या होता है। स्पेस में आपका कोई लाइन दिया रहे, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन हमको जानना है। सबसे पहले हमको जानना है वेक्टर फॉर्म। हमको पढ़ना है equation of straight line, equation of straight स्ट्रेट लाइन है ना, और ये पढ़ना है आपको वेक्टर फॉर्म में, वेक्टर फॉर्म में। और इस इक्वेशन में क्या कहता है कि अगर इसका स्टेटमेंट देख सकते हैं कि the vector equation of a straight line passing through a given point which position vector r1 and parallel to the given vector m is r equal to r1 plus lambda m, where lambda is a scalar quantity. हालांकि ये चीज़ तो आपको बुक में भी लिखा हुआ दिख जाएगा। ये क्या कहता है, इक्वेशन ऑफ स्ट्रेट लाइन का पहला फॉर्म, फॉर्म वन, पहला फॉर्म कहता है कि अगर कोई लाइन जो कि, अ, आ, जिसका, जो कि किसी पॉइंट से गुजरती हो और यह point x one y one Z one है और इसका पोजीशन वेक्टर आपका आर वन वेक्टर दिया गया है। उसके बाद ये जो लाइन है आपका ए बी लाइन, यह लाइन पैरेलल है किसी वेक्टर एम के, किसी वेक्टर एम के जो है यह लाइन पैरेलल है। तो इस लाइन का इक्वेशन, इस लाइन का इक्वेशन हम लिख सकते हैं r vector equal to R one plus lambda into M vector, इस तरह से हम लोग लिख सकते हैं। तो ये एक फॉर्म हो गया इक्वेशन का। अब इसको इतना कैसे लिख सकते हैं इसके बारे में हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। देखिए समझना बहुत ही आसान है, बहुत भारी नहीं है इसमें। तो इसको समझने के लिए आपको याद रखना है ट्रायंगल लॉ ऑफ वेक्टर, और अभी जो हमने ये बताया इसको याद रखना है। तो किसी भी लाइन का इक्वेशन को शो करने के लिए हमको जनरल पॉइंट चाहिए ना, एक्स वाई जेड। तो ऐसा है कि मान लेते हैं कि यहाँ पर P कोई आर्बिटरी पॉइंट है एक्स वाई जेड। अब ये P point आपका यहाँ भी हो सकता है, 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 यहाँ भी, यहाँ भी। और याद कीजिए इक्वेशन ऑफ लाइन जो लिखते थे A x plus B Y plus C equal to zero, ये एक्स और वाई जो यहाँ होता था कैसा पॉइंट होता था, जनरल पॉइंट होता था। उसी तरह से थ्री डी में भी, थ्री डायमेंशनल में भी कोई भी लाइन रहेगा उसमें भी एक जनरल पॉइंट होना जरूरी है, तभी हम लाइन को, इक्वेशन को लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिख देते हैं let P X Y Z be any arbitrary, arbitrary point, point on the line, लाइन पर कैसा पॉइंट है? आर्बिटरी पॉइंट है। अब ये आर्बिटरी पॉइंट कहीं भी हो सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब ये ओरिजिन है, यहाँ से हम इसका पोजीशन वेक्टर ले लेते हैं R. Online whose position vector, whose position vector, vector जो है आपका आर है। यहाँ तक समझने में कोई दिक्कत नहीं है। अब देखा जाए कि equation of, equation of line, line A B निकालना है आपको, है ना, ए बी का इक्वेशन आपको निकालना है। तो इस ए बी का इक्वेशन के लिए हम लिख सकते हैं क्या कि we have A B vector equal to M in M vector into K या into lambda. A B vector M into lambda क्यों भाई? क्योंकि यह ए बी जो वेक्टर है आपका पैरेलल है एम वेक्टर के, और अभी अभी हम तुरंत यहाँ डिस्कस किए हुए हैं, यहाँ पर हमने डिस्कस किया हुआ है। अगर दो वेक्टर पैरेलल हो तो एक दूसरे को एक्सप्रेस करने के लिए किसी भी नंबर से हम उसको मल्टीप्लाई करके एक दूसरे को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो यहाँ क्या किए हम, ए बी को एक्सप्रेस करने के लिए एम इंटू लेमडा डाल दिए, हो गया। अब चलते हैं हम लोग, ये आपका वेक्टर है ए बी, ए बी का को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये आपका जनरल पॉइंट है। अगर हम देखें इसको तो यहाँ पर एक ट्रायंगल आपका बन रहा है, है ना, ओ ए, ए पी और ओ पी। तो इसमें दो वेक्टर का सम है, ये आर वन और ए बी का सम है, उसके बाद यह जो है आपका, यह आपका रिजल्टेंट है। यहाँ पर एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, चूंकि यह ए बी जो वेक्टर है आपका एग्जिस्ट कर रहा है किसमें, ए पी में, तो इसको ए पी भी लिख सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि ये general point P X Y जो जेड देख रहे हैं ये यहाँ पर नहीं, यहाँ पर भी हो सकता है, बी पर भी हो सकता है, एक्स वाई जेड पी यहाँ भी हो सकता है। तो इसलिए हम ए बी के बदले में ए पी अगर यूज कर लें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और यह A P equal to M lambda into M vector, lambda into M vector लिख दिए। अब इस ए पी को हम क्या लिख सकते हैं, तो ट्रायंगल लॉ कहता है कि O A plus A P, O A vector plus A P vector equal to इसका रिजल्टेंट हम लोग ओ पी वेक्टर लिख सकते हैं। Therefore A P vector equal to O P vector minus O A vector लिख सकते हैं। और ओ पी जो है आपका, देख रहे हैं यही है ओ पी, ओ पी जो है आर वेक्टर है माइनस ओ ए जो है आपका, ओ ए जो है आर वन वेक्टर है। तो इसलिए इसको हम लिख सकते हैं ए पी वेक्टर को R vector minus R vector minus R one vector equal to lambda into M vector. और इसी आर वन को अगर राइट साइड लेके चले जाते हैं तो यह आर वेक्टर इक्वल टू आपका हो गया R one plus lambda into M one हो जाता है, लेमडा इंटू एम वन हो जाता है, माफ करेंगे एम हो जाता है, एम वेक्टर हो जाता है। क्लियर है? तो उम्मीद करते हैं कि इसको आप लोग समझ गए होंगे। अब ये तो हमारा किस फॉर्म में था, वेक्टर फॉर्म में था। अब इसी को हम लोग कन्वर्ट करते हैं कार्टेशियन फॉर्म में। किस में कन्वर्ट करते हैं? कार्टेशियन फॉर्म में। तो कार्टेशियन फॉर्म में कन्वर्ट करने के लिए हमको जाना पड़ेगा सारे पॉइंट का कोऑर्डिनेट क्या है इस पर। तो यहाँ पर आर वेक्टर को हम X I unit vector plus Y J unit vector plus Z K unit vector लिख सकते हैं, क्योंकि एक्स वाई जेड जो है आपका जनरल पॉइंट है और जनरल पॉइंट में ओ पी पोजीशन वेक्टर को जिसको आर वन माने आर माने हुए हैं, इसको हम एक्स वाई जेड कंपोनेंट के रहते हुए X I unit vector, Y J unit vector, Z K unit vector हम लोग इसको लिख सकते हैं। उसके बाद इस आर वन वेक्टर को हम लिख सकते हैं X one I unit vector, Y one J unit vector और जेड वन के यूनिट वेक्टर लिख सकते हैं। और ये एम जो है इसका कुछ न कुछ तो डायरेक्शन रेशियो होगा ही। तो इस डायरेक्शन रेशियो की मदद से मान लेते हैं कि डायरेक्शन रेशियो ए है, बी है और आपका यह सी है। तो ये तीनों चीज जो है हमको मिला हुआ है सिर्फ पॉइंट पता रहने से, है कि नहीं? यानी कि उस लाइन पर जो पॉइंट है उस पॉइंट का लोकेशन, उस पॉइंट का कोऑर्डिनेट हमको पता है, तो हम इतना लिख सकते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। जब इतना लिख दिए, अब इस पूरे चीज को इस फॉर्मूले पर बिठा दीजिए वेक्टर फॉर्म में।
आर के जगह पर हम x i unit vector, y j unit vector, z k unit vector लिख सकते हैं और आर वन के जगह पे x one i unit vector, y one j unit vector, z one k unit vector लिख सकते हैं। और फिर lambda into A i unit vector, B j unit vector और सी के यूनिट वेक्टर लिख दिए। इसके बाद x i unit vector, y j unit vector, z k unit vector equal to, यहाँ आई यूनिट वेक्टर और यहाँ आई यूनिट वेक्टर दोनों से निकाल लीजिए तो यहाँ से एक्स वन मिलता है और यहाँ से लेमडा ए और आई यूनिट वेक्टर। तो आई यूनिट वेक्टर का जो जो कोफिशिएंट था सबको एक जगह कर दिए। फिर उसके बाद जे यूनिट वेक्टर का जो जो कोफिशिएंट है, जैसे y one plus lambda b है तो जे यूनिट वेक्टर हो गया। अब के यूनिट वेक्टर का जो कोफिशिएंट है जेड वन प्लस सी और ये आपका लेमडा और के यूनिट वेक्टर। अब कंपेयरिंग कर देंगे, comparing both sides, both sides दोनों साइड को कंपेयर कर दीजिए। तो इस x को हम लिख सकते हैं x one plus lambda a लिख सकते हैं। इस y को हम लिख सकते हैं, चूंकि j का कोफिशिएंट y है तो j का कोफिशिएंट यहाँ पर y one plus lambda b है। फिर उसके बाद k का कोफिशिएंट, k unit vector का कोफिशिएंट z है तो z one plus c lambda है आपका। इसको सॉल्व करेंगे तो x minus x one by a equal to lambda मिलेगा। Y minus y one, y one को इधर लाए, अब b से इसको डिवाइड कर दिए तो यह भी लेमडा मिल गया। उसके बाद comma z minus z one by c equal to यह भी लेमडा मिल गया। तो फाइनली हम क्या देख रहे हैं कि x minus x one by a equal to y minus y one by b equal to z minus z one by c equal to lambda लिख दीजिए या नहीं भी लिख दीजिए, is the required equation, required equation of line हो जाएगा। यही हो जाएगा equation of line in Cartesian form. Cartesian form याद रखिएगा, इसको हम लोग कार्टेशियन फॉर्म कहते हैं। कैसा फॉर्म कहते हैं? कार्टेशियन फॉर्म कहते हैं। कब कार्टेशियन बनता है? जबकि पॉइंट जो है एक्स वाई जेड कोऑर्डिनेट दिया रहे, उससे जो हम लोग लाइन का इक्वेशन बनाते हैं कार्टेशियन फॉर्म होता है। और याद कीजिए क्लास 11 में जितना भी इक्वेशन आप ड्रॉ किए हैं ना, लाइन का इक्वेशन सभी आपका कार्टेशियन फॉर्म में है। और ये वेक्टर फॉर्म में जो है आपका r equal to R one vector, यहाँ पर वेक्टर डाल दीजिए तो और अच्छा, R one vector plus lambda M vector आप इस तरह से लिख सकते हैं। इसका मीनिंग भी यही निकलता है और ये वेक्टर हो जाने से बड़े-बड़े एक्सप्रेशन को बहुत छोटा में आप लिख सकते हैं। तो equation of a straight line में दूसरा फॉर्म क्या है कि equation of straight line passing through, passing through two points, two points, यानी कि अगर स्पेस में ये आपका लाइन है भैया, ये क्या है, लाइन है, और ये जो है दो पॉइंट से होकर गुजर रही है, एक पॉइंट यहाँ से जो कि हमका कोऑर्डिनेट मालूम है स्पेस में है ये, एक दूसरा पॉइंट ये इसका भी हम लोगों को पॉइंट कोऑर्डिनेट मालूम है, और इसको जो है सबसे पहले हम लोग वेक्टर फॉर्म में जानेंगे और फिर उसके बाद हम लोग कार्टेशियन फॉर्म में जानेंगे। तो इसके लिए देखा जाए कि ये आपका एक लाइन हो गया और इसमें दो पॉइंट हमको पता है, ए एक्स वन वाई वन और जेड वन, और ये पॉइंट जो है आपका बी पता है आपको, एक्स टू वाई टू और जेड टू आपका दो पॉइंट पता है। इसके बाद इसका पोजीशन वेक्टर हम लोग निकालते हैं और इस पोज का पोजीशन वेक्टर हमको लोग को निकालना है क्या, ये लाइन जो है किसी कोऑर्डिनेट एक्सिस में होगा, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस और ये जेड एक्सिस, ये आपका ओरिजिन हो गया। ये जो होता है लाइन, ये जो म्यूचुअली परपेंडिकुलर होता है कोऑर्डिनेट एक्सिस में, कहीं ना कहीं ये लाइन जो है आपका एग्जिस्ट कर रहा है। तो इसका पोजीशन वेक्टर निकालना है तो ये आपका पोजीशन वेक्टर ओ ए, जिसको हमने आर वन वेक्टर का नाम दिया हुआ है, ये पोजीशन वेक्टर ओ बी जिसको हमने आर टू वेक्टर का नाम दिया गया है। तो याद कीजिए, तो किसी भी लाइन का अगर आपको इक्वेशन निकालना है तो उसमें एक कोई जनरल पॉइंट तो हम लेंगे ही, पी एक्स वाई जेड, एक जनरल पॉइंट तो लेना पड़ेगा, और ये जनरल पॉइंट कहीं भी हो सकता है भैया, ये इस पोजीशन में कहीं भी हो सकता है। इस चीज़ को हम लोग समझ रहे हैं। अब इसका पोजीशन वेक्टर हम लोग निकालने के लिए यहाँ से इसको मिला दिए तो ये आपका आर जो है इसका पोजीशन वेक्टर हो गया। तो पोजीशन वेक्टर का नाम हमने अलग कर दिया है और पॉइंट का नाम अलग कर दिया है। ये पॉइंट्स जो है हमको हेल्प करेगा इसका कार्टेशियन फॉर्म निकालने में, और ये जो वेक्टर का सिंबल दिया गया है यह वेक्टर फॉर्म में हमको निकालने में हेल्प करेगा, क्या, लाइन का इक्वेशन निकालने में हेल्प करेगा। तो अब सबसे पहले चलते हैं हम लोग कि यहाँ पर ले लेंगे let P X Y Z be any, any arbitrary आर्बिटरी पॉइंट है ना, whose position vector, whose position, position vector is r vector, और, अ, we have है ना O A vector equal to R one vector equal to, इसको हम क्या लिख सकते हैं, X one I unit vector, Y one J unit vector, Z one K unit vector, और O B equal to R two unit vector, R two vector, X two I unit vector, Y two J unit vector plus Z two K unit vector हमने यहाँ पर लिख दिया। तो इसमें सबसे पहले हम लोग यहाँ फिगर पे चलते हैं। ये डायरेक्शन ये रहा, इसका डायरेक्शन ये ओरिजिन से बी के तरफ, और इसका डायरेक्शन ओरिजिन से पी के तरफ, और इसका डायरेक्शन ये और इसका डायरेक्शन ये। अब हम लोग देखें सबसे पहले कि इस ट्रायंगल में अगर ट्रायंगल लॉ हम यूज करते हैं तो हम लिख सकते हैं O A plus A B equal to O B, क्योंकि इसका हेड इसके टेल से और ये डायरेक्ट इस पॉइंट पर पहुंचता है। तो इस ट्रायंगल लॉ से हम यहाँ पर तो लिख ही सकते हैं O A plus A B, O A plus A B को दोनों वेक्टर का सम जो है यह ओ बी के बराबर हो जाए, सॉरी ओ बी के वेक्टर के बराबर हो जाएगा। देयरफॉर ए बी वेक्टर जो है आपका O B vector minus O A vector आप लिख सकते हैं। और इस चीज़ को हम लोग बहुते बार लिखे हुए हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग समझ रहे होंगे। तो ए बी वेक्टर आपको लिखना है, ये ओ बी जो है अभी वेक्टर फॉर्म में ही लेते हैं, R two minus R one लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, R two vector minus R one vector लिख सकते हैं। लेकिन यहाँ हम देख रहे हैं कि A B and A P जो है आपका कोलिनियर है। कैसा वेक्टर है, कोलिनियर वेक्टर्स है। तो कोलिनियर वेक्टर हो या पैरेलल हो, है ना, तो एक दूसरे को अगर हम एक्सप्रेस करना चाहें तो सिर्फ कांस्टेंट से हमको मल्टीप्लाई कर देना होता है। तो यहाँ पर इस ए पी को लिखने के लिए लेमडा इंटू ए बी हम लोग लिख सकते हैं। इसीलिए मैंने इस चीज़ को शुरू में ही बताया आपको, दो वेक्टर अगर पैरेलल होता है एक दूसरे को लिखने के लिए कोई एक कांस्टेंट हम उसके साथ जोड़कर दूसरे वेक्टर को एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो यह ए पी वेक्टर जो है आपका हो गया lambda into R two vector minus R one vector हो गया। अब यहाँ पर देखिए कि ये आपका क्या हो गया, ए पी हो गया, ये पूरा हो गया है ना, ये पूरा यहाँ से यहाँ तक ए पी, ये पूरे लाइन को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्योंकि पी को जब हम इंक्लूड कर लिए, पी को जब हमने जोड़ लिया, तो यह पी ऐसा पावरफुल है कि ये लाइन कितना भी बड़ा लेके आप आगे पीछे चले जाइए, ये आर्बिट्रेरी पॉइंट है, ये यहाँ पर भी हो सकता है, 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 इधर भी हो सकता है, इधर भी हो सकता है, कहीं मतलब इस लाइन पर जितने भी पॉइंट हैं सारे पॉइंट को ये अकेले रिप्रेजेंट करता है एज ए जनरल कोऑर्डिनेट में, एक्स वाई जेड के टर्म में। तो ये जब रिप्रेजेंट हो गया हमारा एपी, तो एपी रिप्रेजेंट होने का मतलब हो गया कि यह पूरा लाइन आपका रिप्रेजेंट हो गया। समझ गए? अगर हमने एबी कहा, एबी कहा है तो बस इसका मैग्नीट्यूड सीमित है और यह आपको ए से बी तक ही रिप्रेजेंट कर रहा है। अब ये दोनों पैरेलल हैं तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए इस एपी को अगर हम लिखना चाहें तो लिखेंगे OP माइनस ओ ए लिखेंगे, OP minus O A vector लिखेंगे equal to lambda into R two minus R one vector. इस तरह से हम लोग लिखेंगे। क्या है भैया? Triangle law vector, O A plus A P equal to O P हो गया। तो यह O P A P equal to O P minus O A हो जाएगा। सेम इस तरह का रूल यहां भी लग रहा है। अब एक ही रूल को बार-बार लगाने की जरूरत नहीं है, बोल भी देने से काम चलेगा। तो यहां हम लिख सकते हैं ओ पी को, तो ओ पी को तो लिखेंगे भैया आर, सिर्फ आर वेक्टर, और ओ ए को हमको लिखना है क्या, आर वन लिखना है, आर वन वेक्टर लिखना है equal to lambda into R two vector minus R one vector, therefore R vector equal to R one vector plus lambda into R two vector minus R one vector. तो ये जो है आपका हो गया equation of straight line in space in vector form. तो उम्मीद करते हैं कि इसको आप लोग समझ गए होंगे। अब इसी को कार्टेशियन फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करते हैं, जैसे देखिए इसका वैल्यू हम रखेंगे X I vector Y J unit vector plus Z K unit vector. उसके बाद आर वन को क्या रखेंगे, देखिए आर वन हमारा यही ना है, तो ये आपका एक्स वन I unit vector y one j unit vector plus z one k unit vector. अब फिर यहाँ पर लेमडा लिखेंगे, R two minus R one है, यानी कि x two minus x one I unit vector, x two minus x one I unit vector, अब फिर y two minus y one z j unit vector, अब फिर z two minus z one k unit vector. इस तरह से हम लोग इसको लिख दिए। अब इधर राइट साइड में जितना भी आई का कोफिशिएंट है सिर्फ ए को हम कंपेयर करके देखते हैं। लेफ्ट साइड में आई का कोफिशिएंट x है और इस साइड में आई का कोफिशिएंट एक x1 यहाँ मिल रहा है और lambda into x two minus x one, तो plus lambda into x two minus x one, ये भी आपका आई का आई यूनिट वेक्टर का कोफिशिएंट मिल रहा है। इसके चलते जो है यह x minus x one by x two minus x one equal to lambda हो जाएगा। इसी तरह से y minus y one by y two minus y one equal to z minus z one by z two minus z one equal to lambda is the required Cartesian form of straight line in a space. यानी कि यह जो हो गया आपका कार्टेशियन फॉर्म हो गया और यह जो आपका इक्वेशन हुआ ये वेक्टर फॉर्म हो गया। तो आपको इस स्ट्रेट लाइन इन स्पेस में पढ़ना यही है, स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन पढ़ना है। स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन पढ़ लिए तो हम लोग इतना सा तो जानकारी हम लोग जानबे करते हैं कि कोई पॉइंट अगर स्ट्रेट लाइन पर होगा तो क्या होगा, वो पॉइंट उस लाइन के इक्वेशन को सेटिस्फाई कर देगा। ये सब तो बनाते हुए आ रहे हैं, यानी कि पिछला ही कॉन्सेप्ट आपको यूज करना है। नया यहाँ पर सिर्फ यही है कि दो तरह का इक्वेशन हम लोग जाने। पहला तरह का जो लाइन का इक्वेशन हमने जाना उसमें एक पॉइंट दिया रहता था और एक कंडीशन दिया रहता था कि वह लाइन जो है किसी दिए गए लाइन के पैरेलल है। और दूसरा तरह का जो स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन हम लोग निकालने के लिए जाने उसमें ये जाने कि उस लाइन के लिए दो पॉइंट हमको दिया रहेगा और उसका हम लोगों को स्ट्रेट लाइन निकालना है, इक्वेशन निकालना है। तो उम्मीद करते हैं कि यह दोनों चीज़ आप लोगों को समझ में आ गया होगा। और इसके अलावे इसमें और भी बहुत कुछ जानने की ज़रूरत नहीं है, आपको बस यही चार फॉर्म याद रखना है। लास्ट में आप लोगों को बता दूं कि अगर एक लाइन किसी लाइन एम के पैरेलल होता है तो इसका इक्वेशन हम लोग लिख सकते हैं R one plus lambda into M vector, और दूसरा अगर जो कोई लाइन जिसमें दो पॉइंट दिया रहे, एक आपका ए और बी जिसका पोजीशन वेक्टर आर वन, दूसरे का पोजीशन वेक्टर are to, और इसमें एक ही पॉइंट दिया रहता था जिसका पोजीशन वेक्टर आर वन, तो इस तरह से दो लाइन से होकर गुजरने वाली लाइन, दो पॉइंट से होकर गुजरने वाली लाइन का इक्वेशन हम लोग लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? R equal to R one vector plus lambda into R two minus R one vector, दोनों को वेक्टर फॉर्म में। तो इस दोनों फॉर्म को आप याद रखिए, यानी दो दो चार फॉर्म हो जाते हैं, दो वेक्टर का, दो कार्टेशियन का। तो अगले वीडियो में हम लोग आर एस अग्रवाल बुक से इस स्ट्रेट लाइन इन स्पेस का जो पहला एक्सरसाइज है उसके कुछ प्रॉब्लम को बनाएंगे। हालांकि यह प्रॉब्लम जो है आपको बहुत हार्ड नहीं लगेगा, बड़ी आसान सा प्रॉब्लम है। अगर आप क्लास 11 में टू डी को ठीक से पढ़े हैं तो यहाँ भी आपको बनाने में कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन, लेकिन यहाँ पर हमने जाना है, समझा है यही कि बहुत बच्चे जो हैं क्लास 11 पर ध्यान नहीं देते हैं, और जबकि मैं यूट्यूब पर जब से पढ़ा रहा हूँ, जब से आप लोगों को क्लास 11 की, म, कोर्स को पढ़ा रहा हूँ, तो ये मैं हमेशा बताता हूँ कि कोई भी टॉपिक आपका छूटना नहीं चाहिए, चाहे आपके टीचर कितना भी कहे कि अरे ये सब की चीज़ की ज़रूरत नहीं है, इसकी ज़रूरत क्लास 12 में नहीं है, तो ऐसा उन पर भरोसा मत कीजिए। कोर्स तो छूट रहा है, अरे 12 का सारा कुछ पूछा जाता है बोर्ड में, पहले 12 को फोकस करो, ऐसा काम कभी मत कीजिए। अभी भी आपके पास समय है, है ना। आप निश्चित रूप से क्लास 11 के सारे टॉपिक को ठीक तरह से पढ़ लीजिए, उस पर जो भी कॉन्सेप्ट हैं वो सबको क्लियर कर लीजिए, ताकि 12 के कॉन्सेप्ट को सीखने में आपको परेशानी नहीं हो। तो हम लोग इसी के साथ इस वीडियो को विराम देते हैं और अगले वीडियो में मिलते हैं कुछ प्रॉब्लम के साथ। जय हिंद, जय भारत।